सरोकार।
नमस्कार, मेरा नाम है ईशा भार्गव और आप देख रहे हैं प्राइम इंटरनेशनल। तो शुरुआत करते हैं दुनिया भर की ताजा खबरों के साथ। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने जबरन मजदूरी व जबरन शादी को लेकर वैश्विक स्तर पर नए आंकड़े जारी किए। वहीं इस रिपोर्ट के आधार पर लगभग पाँच करोड़ लोग अपनी मर्जी के खिलाफ काम और शादी करने के लिए मजबूर हैं, जिसके चलते बड़ी संख्या में महिलाएँ आधुनिक गुलामी में फंस गईं। बता दें कि अरब देशों में ये अधिक आंकड़ा सबसे ज्यादा है। अफ्रीका में 3.8 मिलियन लोग जबरन मजदूरी व शादी के लिए मजबूर हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपने कर्मचारियों को वापस ऑफिस आने के लिए कहा है। बता दें कि कोरोना काल से ही टाइम्स के कर्मचारी घर से ही काम कर रहे हैं, तो वहीं न्यूयॉर्क टाइम्स ने कर्मचारियों को ब्रांडेड लंच बॉक्स के साथ ही कर्मचारियों को सम्मान व उचित अनुबंधन की बात कही है। जेफ बेजोस की space travel company Blue Origin का न्यू शेपर्ड रॉकेट का वेस्ट टेक्सास से लॉन्च किया गया। वहीं ये रॉकेट लगभग 28 फीट की ऊंचाई तय करने के बाद अचानक दुर्घटनाग्रस्त हो गया। बता दें कि फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने बयान जारी करते हुए कहा कि रॉकेट बिना किसी क्षति के पृथ्वी पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसकी उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए गए हैं। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने राष्ट्रपति के दौरे की आधिकारिक घोषणा जारी कर दी है। वहीं चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग एससीओ के 22वें शिखर सम्मेलन भाग लेंगे। इसके साथ ही कजाकिस्तान के दो दिवसीय राजकीय दौरे करेंगे। बता दें कि अन्य देशों के विदेश मंत्रालय की तरफ से भी बैठक में शामिल होने की आधिकारिक घोषणा की जा रही है। पाकिस्तान में बाढ़ से 1300 से ज्यादा लोगों की अब तक जान जा चुकी है, तो वहीं इन स्थितियों से निपटने के बजाय राजनीतिक दल एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। साथ ही बिगड़ते हालात पर विशेषज्ञ प्रशासन को जिम्मेदार ठहराते हुए कह रहे हैं कि पाकिस्तान सरकार के कुप्रबंधन व अमानवीयता के चलते पीड़ितों को राहत सामग्री नहीं उपलब्ध हो रही। बता दें कि एक और जहां बाढ़ पीड़ित अपने घर से बेघर हैं, तो वहीं बाढ़ पीड़ितों की राहत सामग्री से भी बड़ी मात्रा में भ्रष्टाचार का आरोप लग रहा है। रूस के सैन्य गतिविधियों की जानकारी यूक्रेन से साझा करने को लेकर एविएशन फैक्ट्री के मैनेजर पर आरोप लगा। वहीं कंपनी के मैनेजर ने रूसी एयरक्राफ्ट से तस्वीरें लेकर यूक्रेन में सप्लाई करने के चलते उसे देश पर देशद्रोह का मामला दर्ज कर लिया है। बता दें कि पूरे मामले की जांच फेडरल सिक्योरिटी एजेंसी के नेतृत्व में की जा रही है। जापान सरकार ने विदेशी पर्यटकों के हित में बड़ा फैसला लिया है। बता दें कि पर्यटक को बढ़ावा देने के लिए जापान सरकार ने पर्यटक वीजा आवश्यकताओं को माफ करने की योजना बना रही है। वहीं इस योजना को अक्टूबर में पूर्ण रूप से लागू कर दिया जाएगा।
साथ ही विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए जापान सरकार ने ये फैसला लिया है। अमेरिका में भारत के खिलाफ घृणा और अपराध की घटनाएं बढ़ती ही जा रही हैं। बता दें कि पहले तो भारतीयों को नस्ल भेदी टिप्पणी का सामना करना पड़ता था, वहीं अब अमेरिका में महात्मा गांधी की प्रतिमा तोड़े जाने से लोगों में रोष का माहौल है। साथ ही फेडरेशन ऑफ इंडियन अमेरिकन्स अन्य सामुदायिक संगठन के साथ मिलकर विरोध प्रदर्शन कर आरोपियों के खिलाफ बाइडन सरकार से कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने संबोधन का वीडियो जारी कर अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ाया। बता दें कि यूक्रेनी सेना ने रूस के कब्जे से लगभग 6000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को मुक्त करा लिया है। साथ ही जेलेंस्की ने सत्तानवीं सेपरेट मोटराइज्ड इन्फेंट्री ब्रिगेड को रूसी सैनिकों की इकाइयों को प्रभावी ढंग से बेअसर कर दिया। पाकिस्तान में सिंध के मीरपुर मैथलो में भागरी समुदाय से संबंधित बाढ़ प्रभावित पाकिस्तानी हिंदुओं की कवरेज करने पर पत्रकार को गिरफ्तार किया। बता दें कि पाकिस्तान बाढ़ के चलते आर्थिक हालात खराब चल रहे हैं, तो वहीं हिंदुओं की स्थितियों पर रिपोर्टिंग करने में पाकिस्तान पुलिस ने एक पत्रकार को गिरफ्तार कर पाँच दिन के रिमांड पर भेज दिया। प्राइम इंटरनेशनल खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।